सुप्रभातम। BA प्रथम वर्ष के विद्यार्थियों, आज हम हितोपदेश के 101वें श्लोक से अध्ययन प्रारंभ कर रहे हैं। अभी तक हमने देखो पढ़ा था, हमारा प्रसंग चल रहा था हिरण्यक और लघुपतक नामक कोए की कथा के प्रसंग से। तो जो लघुपतक नामक कौवा है वो हिरण्यक की मित्रता को अपनी आंखों से देखता है, यानी प्रत्यक्ष दृष्टांत से देखता है कि वो किस प्रकार अपने मित्रों का आ, किसी भी हद तक जाकर भला कर सकता है। तो लघुपतक नामक कौवा हिरण्यक हिरण्यक यानी मूसिक राज हिरण्यक हिरण्यक में अपने प्रति विश्वास उत्पन्न करवा देता है और जो हिरण्यक है वो भी लघुपतक नामक कौवे से मित्रता करने के लिए तैयार हो जाता है। तो वो जो हिरण्यक जो चूहा है या मूषिक राज है, वो आगे वर्णन कर रहा है मित्रता के बारे में ही। लघुपतक नामक कौवे को अपने मित्र स्वीकार करते हुए मित्रता के स्वरूप का प्रतिपादन करते हुए कह रहा है, अपरम च और भी, अन्यथा एव सौहार्दं भवेत् स्वच्छ अंतरात्मनः प्रवर्तते अन्यथा वाणी साठ्यो अपहत चेतसः। देखिए यहाँ पर वो कह रहा है मित्रता के स्वरूप का प्रतिपादन करते हुए कि स्वच्छ अंतरात्मन है, कि निर्मल अंतःकरण वाले की सौहार्दम मित्रता अन्यथा एव भवेत अन्य प्रकार की ही होती है, यानी कि स्वच्छ अंतःकरण वाले की मित्रता अन्य प्रकार की ही होती है। और इसके विपरीत साठ्यो अपहत चेतसो, साठ्यो अपहत चेतसो यानी कि सठसा सठता से दूषित, यानी कि धृष्टता से या ठगता से दूषित चेतसो चित्त वाले की वाणी वाणी अन्यथा प्रवर्तते दूसरे ही रूप की होती है। यानी कि मूसिक राज हिरण्यक कह रहा है कि जिसका हृदय शुद्ध है ऐसे सज्जनों की सहृदयता कुछ अलग ही प्रकार की होती है, यानी कि उनमें छल कपट नहीं होता है। और इसके विपरीत जिनका चित्त दूषित हो गया है वे उन लोगों की वाणी छल कपट युक्त अल, अलग ही प्रकार की होती है। तो दोबारा सुन लो, मूसिक राज हिरण्यक कह रहा है कि स्वच्छ अंतरात्मन है, अंतरात्मन है कि निर्मल अंतःकरण वाले की सौहार्दम अन्यथा एव भवेत, कि मित्रता अन्य ही प्रकार की होती है। साठ्य उपहत चेतसो और सठ सठता से दूषित चित्त वाले की वाणी अन्यथा प्रवर्तते दूसरे ही रूप की होती है। नेक्स्ट श्लोक, मन्य मनसी अन्यद वत्सी अन्यद कर्मणि अन्यद दुरात्मानम मनसी एकम वत्सी एकम कर्मणि एकम महात्मानम। यहाँ पर दुर्जन तथा सज्जन में भेद स्पष्ट करते हुए हिरण्यक कह रहा है कि दुरात्मना दुरात्माओं के मन में, दुरात्मना दुरात्माओं के मन में अन्यत कुछ और होता है, वचसी अन्यत वचन में कुछ और होता है, यानी वाणी में कुछ होता है, कर्मणि अन्यत कर्म में कुछ और ही रहता है, महात्मानम लेकिन महात्माओं के मनसी मन में महात्मा मनसी, लेकिन महात्माओं के मन में एकम एक, मन में एक, वचसी एकम, वचन में एक, कर्मणि एकम और कर्म में एक ही भाव रहता है। देखिए कहने का तात्पर्य यहाँ पर यह है, हिरण्यक कहता है कि दुर्जन व्यक्ति के मन में तो कुछ और होता है, बोलते कुछ और ही है, कर्म कुछ और ही करते हैं, है ना। और जो सज्जन व्यक्ति होते हैं उनके मन, वचन तथा कर्म में एक रूपता रहती है, यानी जैसा वो मन में विचार करते हैं वैसा ही बोलते हैं और वैसा ही कर्म करते हैं। तो दोबारा सुन लो कि दुरात्मानम, दुरात्माओं के मनसी अन्यत मन में कुछ और, वचसी अन्यत वचनों में कुछ और, कर्मणि अन्यत और कर्म में कुछ और ही रहता है। महात्मा न मनसी और महात्मा लोगों के मन में एकम एक ही भाव, वचसी एकम वचन में भी एक भाव, कर्मणि एकम और कर्म में भी एक ही भाव रहता है। दुरात्मा में दुष्ट आत्मा येषाम ते तेषाम, यानी जिनकी आत्मा दुष्ट होती है, और महात्मा न महान आत्मा येषाम ते च तेषाम, यानी बहुव्रीहि समास से दोनों में। हाँ, आगे कह रहे तद भवतु, अच्छा, भवते अभिमतम एव, आपकी इच्छा के अनुसार ही, भवतु यानी कि मित्रता होवे, कि तद इसलिए भवतु भवते भवते अभिमतम एव, इसलिए आपकी इच्छा के अनुसार ही मित्रता होवे, यानी कि हिरण्यक मित्रता के लिए लघुपत्तक नामक कोई से कहता है कि आप मुझसे मित्रता करना चाहते हो तो आपकी इच्छा के अनुसार ही मित्रता होवे। इति उक्त्वा हिरण्यको, ऐसा कहकर हिरण्यक मैत्रियम विधाय मित्रता करके भोजन विशेष ही वायसम, भोजन विशेष ही विशेष प्रकार के भोज्य पदार्थों से वायसम कोए को संतोष्य तृप्त करके विवरण प्रविष्ट है, बिल में प्रविष्ट हो गया। वायसो अपि और कोआ भी स्व स्थानम गते अपने स्थान को चला गया। ततः प्रवृत्ति उस समय से लेकर तयो उन दोनों का अन्यो अन्य आहार प्रदानेन, यानी कि उन दोनों का परस्पर आहार प्रदान करने से, यानी परस्पर भोजन देने से, कुशल प्रश्न ही कुशल प्रश्नों से, और विश्रम्भ आलापई और विश्वास पूर्वक बातचीत से कियत कालो अतिवर्तते, कुछ समय बीतता है। एकदा एक बार लघुपत्नको लघुपत्नक ने हिरण्यकम आहा हिरण्यक से कहा, सखी मित्र वायसस्य कष्टतर कष्ट कष्टतर लभ्यम लभ्य आहारम इदम स्थानम, कि इदम स्थानम इस स्थान पर वायसस्य कोए के लिए कष्टतर लभ्य आहार यानी कि भोजन अति कष्ट से मिलता है। तदेतत् इसलिए परित्यज्य एतत् परित्यज्य इस स्थान को त्याग करके स्थान अंतरम दूसरे स्थान पर गंतुम इच्छामि जाना चाहता हूँ। यानी कि कौवा कहता है कि मुझे इस स्थान पर बहुत मुश्किल से आहार मिल पाता है तो इसलिए मैं दूसरे स्थान पर जाना चाहता हूँ। हिरण्यक को ब्रूते हिरण्यक ने कहा, सॉरी हिरण्य को ब्रूते, हिरण्यक यानी कि वायस भी अपने स्थान पर चला गया। उसके पश्चात उन दोनों का आहार प्रदान से, कुशल प्रश्नों से, विश्वासपूर्वक बातचीत से कुछ समय व्यतीत हो जाता है। एक बार लघुपतनक हिरण्यक से कहता है कि मित्र, कि इस स्थान पर कोए के लिए मुश्किल से आहार मिल पाता है, तो इसलिए इस स्थान को त्याग कर मैं दूसरे स्थान पर जाना चाहता हूँ। तो हिरण्यक बोलता है कि स्थान भ्रष्टा न शोभन्ते दंता केशा नखा कर नराः नखा नराः इति विज्ञाय मतिमान स्व स्थानम न परित्यजेत। यानी कि इस श्लोक में हिरण्य कोए से कहता है कि हमें स्थान नहीं, अपना स्थान नहीं छोड़ना चाहिए। क्यों? क्यों कहता है कि दंता केशा नखा खरा, कि दंत केश यानी कि बाल, नख नाखून एवं नरा मनुष्य, स्थान भ्रष्टा न शोभन्ते, अपने स्थान से भ्रष्ट होने पर, अपने स्थान को त्याग देने से न शोभन्ते, शोभा प्राप्त नहीं करते हैं। इति विज्ञाय, ऐसा जानकर मतिमान बुद्धिमान पुरुष को स्व स्थानम न परित्यज्येत, अपना स्थान नहीं छोड़ना चाहिए। तो दोबारा सुन लो, यहाँ पर हिरण्यक कहता है कोए से कि दंता केशा नखा करा, कि दांत केश नख और मनुष्य स्थान भ्रष्टा, अपने स्थान से भ्रष्ट होने पर न शोभनते, शोभा नहीं देते हैं। इति विज्ञाय, ऐसा जानकर के मतिमान बुद्धिमान पुरुष को स्व स्थानम न परित्यजित, अपने स्थान नहीं त्यागना चाहिए। कहते हैं दांतों के गिर जाने पर, बालों के पक कर गिर जाने पर, नाखून के टूट जाने पर तथा व्यक्ति के अपने स्थान से भ्रष्ट हो जाने पर उसकी कोई कीमत नहीं रह जाती है, वह स्वयं के लिए एवं समाज के लिए व्यर्थ ही हो जाते हैं। इसलिए अपने स्थान का त्याग नहीं करना चाहिए। आगे कोआ क्या कहता है? काको ब्रूते, कोआ बोलता है मित्र का पुरुषस्य वचनम एतत्, ये तो कायर पुरुष का वचन है। यत है क्योंकि स्थानम उत्सृज्य गच्छन्ति सिंहा सत्पुरुषः गजः तत्र एव निधनं यान्ति काकः का पुरुषा मृगः। देखो दोनों बुद्धिमान जुड़ भिड़ रहे हैं यहाँ पे। तो कहता है कि कोआ कहता है कि सिंहा शेर, सत्पुरुषः सत्पुरुष, गजः गज तथा गज, स्थानम उत्सृज्य अपने स्थान को छोड़ करके गच्छन्ति जाते हैं, तत्र जाते हैं, काकः कोआ, का पुरुषा कायर पुरुष, मृगः मृग, तत्र एव और वहीं पर भी निधनम यान्ति मर जाते हैं। यानी कोआ कहता है कि संसार में आजीविका की समस्या आने पर सिंह, सज्जन पुरुष, हाथी अपने स्थान को छोड़कर आजीविका की जहाँ प्राप्ति होती है वहाँ चले जाते हैं, और जो कोए, कायर पुरुष और मृग जहाँ उत्पन्न हुए थे वहीं अपना प्रथम वास, जहाँ उन्होंने अपना प्रथम वास बनाया था वहीं मर जाते हैं, यानी कि वो अपनी स्थान को छोड़ने का साहस नहीं कर पाते हैं। तो दोबारा सुनो, आ, कह रहा है यहाँ पे कोआ कि सिंह सत्पुरुषः गजा, शेर सत्पुरुष और हाथी स्थानम उत्सृज्य गच्छन्ति अपने स्थान को छोड़कर जाते हैं। काकः कापुरुषा मृगा, कोए और कायर पुरुष और मृग तत्रैव उसी स्थान पर ही निधनम यान्ति मर जाते हैं।
नेक्स्ट क्या कहता है कोवा आगे कि को वीरस्य मनस्विने स्व विषय को वा विदेशे विदेशे स्मृते यम देशम श्रेयते तमेव कुरुते बाहुर प्रतापार्जितम यत दंष्ट्रान दंष्ट्रा नखलांग गुल प्रहरण सिंहो वनम गाहते तस्मिन्नेव हतद्वीपेन्द्र रुधिरैः तृष्णां छिन्नति आत्मनः। देखिए कोवा यहाँ पे कितनी गूढ़ बात कह रहा है कि यहाँ मनस्वी व्यक्ति के गुणों का बखान कर रहा है। वो कहता है कि मनस्वी है कि मनस्वी वीरस्य वीर का, मनस्वी वीर का स्वविषय के है, अपना देश कौन सा है, कि मनस्वी व्यक्ति का या मनस्वी वीर का अपना स्थान कौन सा है, स्व विषय को यानी कि अपना स्थान कौन सा है, अथवा विदेशो वा को स्मृते, और विदेश कौन सा कहा गया है। यम देशम श्रेयते, वे जिस देश में आश्रय लेता है, तमेव उसी को बाहु प्रताप अर्जितम, अपनी बाहु के बल से अर्जितम अर्जित कुरुते करता है, यानी कि वो जिस स्थान पर आश्रय लेता है उसी को अपने बाहु यानी भुजाओं के बल से अर्जितम कुरुते अर्जित कर लेता है। दंष्ट नख लांगु लांगुल प्रहरण, दंष्ट दांत नख नाखून लांगुल यानी कि पूंछों का प्रहरण आघात करने वाला, दांत नाखून और पूंछ का आघात करने वाला सिंह शेर यदवनम गाहते जिस वन में प्रवेश करता है तस्मिनेव उसी में उसी वन में हत द्वीपेंदु रुधिरई, हत द्वीपेंदु यानी कि द्वीपेंदु एक बोलते हैं मदमस्त हाथियों को हत मार करके, मदमस्त हाथियों को मार करके आत्मने अपने यानी कि मदमस्त हाथियों को मार करके उसके रुधिर से आत्मने अपनी प्यास को छिन्नति बुझाता है। तो दोबारा सुन लीजिए, यानी भाई एक बार समझा देती हूँ फिर सुन लेना। यानी कि यहाँ कह रहा है कोवा कि जो मनस्वी वीर होता है उसके लिए तो अपना देश कौन सा है, पराया कौन सा है, यानी कि क्योंकि वह वीर जिस देश जिस भी देश में जाता है उसे अपने बाहुबल से अपने अधीन कर लेता है और वहाँ आजीविका आजीविका प्राप्त करके अपना आधिपत्य स्थापित कर लेता है। जिस प्रकार अपने दांत नखों और पूंछ के द्वारा अपने शत्रुओं पर प्रहार करने वाला शेर जिस वन में प्रवेश करता है उसी वन में गजराजों को मार करके और उसके खून से अपनी प्यास बुझाता है। तो कहते हैं कि अपने बल से सर्वत्र आधिपत्य स्थापित किया जा सकता है। दोबारा सुन लो एक बार इसको बच्चों। यहाँ पर कोवा कहता है कि मनस्वी ने वीर से स्व विषय विषय को कि मनस्वी वीर का अपना देश कौन सा है, विदेशो व कै स्मृते अथवा विदेश कौन सा कहा जाता है। यम देशम श्रेयते वे जिस देश में आश्रय लेता है तमेव उसी को ही बाहु प्रतापार्जितम अपनी भुजाओं के बल से अर्जित कुरुते कर लेता है। दंष्ट्र नख लांगुल प्रहरणे दांत नख और पूंछ के प्रहार से सिंह शेर यदवनम गाहते जिस वन में प्रवेश करता है तस्मिन् उसी वन में हत द्वीपेंदु रुधिरई द्वीपेंदु यानी मदमस्त हाथियों को हत मार करके रुधिरई उसके रुधिर अथवा खून से आत्मने तृष्णाम छिन्नति अपनी प्यास को बुझाता है।
नेक्स्ट हिरण्य को ब्रूते हिरण्य कहता है मित्र कि मित्र क्व गंतव्यम क्व गंतव्यम यानी कि कहाँ जाना चाहिए, तथा च उक्तम जैसा कि कहा गया है। अब हिरण्यक को ये हो जाता हो जाता है कि अब हम कहाँ जाएं, तो चलिति एकेन पादेन तिष्ठति एकेन बुद्धिमान न असमीक्ष्य परम स्थानम पूर्वम आयतनम त्यजेत, यानी कि इसमें ये कहा गया है कि सोच समझ कर ही कार्य करना चाहिए। तो कह रहे बुद्धिमान कि बुद्धिमान पुरुष चलती एकेन पादेन, वह एक पैर से चलता है, तिष्ठति एकेन और एक पैर से ठहरता है। दूसरे यानी कि परम स्थानम दूसरे स्थान का असमीक्ष्य बिना विचार किए ही पूर्वम आयतनम पूर्व स्थान का न त्यजेत परित्याग नहीं करना चाहिए। यानी कि वह कहता है कि प्रत्येक व्यक्ति को चाहिए कि वह दूसरे स्थान का जब तक परीक्षण न कर ले तब तक वर्तमान में चल रहे प्रथम स्थान का परित्याग नहीं करे, ठीक है, क्योंकि आगे का स्थान निश्चित हो जाए उसके पश्चात ही प्रथम स्थान का त्याग करना चाहिए। बुद्धिमान पुरुष ऐसा होता है कि वह अपने एक पैर से चलता है, दूसरे पैर से खड़ा रहता है, यानी प्रत्येक कदम सोच विचार कर ही उठाता है। तो यहाँ हिरण्य कह रहा है, दोबारा सुन लो कि बुद्धिमान बुद्धिमान पुरुष चलती एकेन पादेन एक पैर से चलता है, एकेन तिष्ठति और एक पैर से ठहरता है। परम स्थानम न समीक्ष असमीक्ष्य दूसरे स्थान को देखे बिना पूर्वम आयतनम पहले के स्थान को न त्यजेत नहीं त्यागना चाहिए। आगे वायसो ब्रूते कोआ कहता है मित्र कि हे मित्र अस्ति सुनिरूपितम स्थानम अच्छी तरह से विचार किया गया एक स्थान है। हिरण्यको अवदत् हिरण्यक ने कहा किम तत् वह कौन सा है। वायसे कथयति कोआ कहता है कि अस्ति दंडकारण्य कर्पूर गौर अभिधानम सर है, कि दंडकारण्य वन में कर्पूर गौर अभिधानम कर्पूर गौर नाम का सर है, तालाब है। तत्र वहाँ चिरकालोपार्जित प्रिय सूरत में वहाँ मेरा प्रिय मित्र, प्रिय सूरत में वहाँ मेरा प्रिय मित्र चिरकालोपार्जित है, चिरकालोपार्जित यानी कि बहुत समय से आ, रहते रहने वाला, यानी चिरकालोपार्जित है बहुत समय से अपनी आजीविका का वहन करता हुआ प्रिय सूरत में मेरा प्रिय मित्र। मंथर अभिधान है मंथर नामक कुर्म है कच्छप यानी कि कछुआ सहज धार्मिक प्रवृत्ति ही सहज धार्मिक प्रवृत्ति प्रवृत्ति वाला यानी स्वभाव से धार्मिक धार्मिक वस्ती रहता है। यानी क्या कहता है कि वहाँ मेरा बहुत पुराना मित्र जो स्वभाव से धार्मिक है मंथर नाम का कच्छप रहता है। पश्य मित्र देखो मित्र परोपदेशे पांडित्यम सर्वेषां शुक्रम नृणाम धर्मे स्वयं अनुष्ठानम कस्यचित् तु महात्मने। यहाँ पे परोपदेशी कुशलता का वर्णन करते हुए वो वायस यानी कोआ कहता है कि।
पर उपदेशे, दूसरों को उपदेश देने में पांडित्यम पांडित्य सर्वेषां नृणाम सभी लोगों के लिए शुक्रम सरल है कि दूसरों को उपदेश देने में पांडित्य सभी लोगों में सरल है। परंतु परंतु धर्मे स्वयं अनुष्ठानम, परंतु अपने धर्म में आचरण करना कस्यचित् तो महात्मा ने किसी महात्मा के द्वारा ही संभव है। यानी कि वह कहता है कि दूसरों को उपदेश तो बहुत अच्छे तरीके से दिया जा सकता है, लेकिन अपने धर्म का आचरण करना किसी महात्मा के द्वारा ही संभव है। एक आपने कहावत भी सुनी होगी, पर उपदेश कुशल बहुतेरे, यानी कि दूसरों को उपदेश देने वाले बहुत लोग मिल जाएँगे। दोबारा सुन लो इस श्लोक को एक बार। यहाँ पर कुआ कह रहा है कि परोपदेश पांडित्यम, दूसरों को उपदेश देने में पांडित्य सर्वेषां नृणाम सुकरम सभी लोगों के लिए सरल है। तो लेकिन धर्मे स्वयं अनुष्ठानम, लेकिन अपने धर्म का आचरण करने वाला करना कश्चित तो महात्मा ने किसी महात्मा के द्वारा ही संभव है। आगे सैचे भोजन विशेष ही माम संवर्धिष्यति, कि वह सैचे और वह भोजन विशेष ही विभिन्न विशिष्ट भोजनों के द्वारा माम मुझको संवर्धिष्यति संवर्धिष्यति मुझे पुष्ट कर देगा। हिरण्यकप्यः हिरण्यक ने भी कहा, तत् किम अत्र अवस्थाय मया कर्तव्यम, तो मुझे यहाँ रहकर क्या करना है, यानी मैं भी तुम्हारे साथ चल चलूँगा, मुझे यहाँ रहकर क्या करना है। यथे क्योंकि यस्मिन् देशे न सम्मानो न वृत्तिर्न बांध न च बांधवे न च विद्यागमे कश्चितं तम देशम परिवर्जयेत। यानी कि इसमें परित्याग योग्य देश का कथन करते हुए हिरण्यक कहता है कि यस्मिन देशे जिस देश में सम्माने न सम्मान नहीं है, वृत्ति न आजीविका नहीं है, बांधवश ने बांधवश्च ने बंधु बांधव नहीं है, कश्चित विद्यागमश्च ने और न किसी विद्या का लाभ हो रहा है, तम देशम परिवर्जित उस देश का परित्याग कर देना चाहिए। यानी कि हिरण्यक कहता है कि जिस देश में व्यक्ति का सम्मान नहीं हो, आजीविका का कोई साधन नहीं हो, बंधु बांधव नहीं हो, विद्या प्राप्ति कोई उपाय नहीं हो, तो ऐसे निरर्थक प्रदेश को त्याग देना चाहिए। यानी कि वो खुद तैयार हो जाता है लघुपतनक नामक कुएँ के साथ जाने के लिए। तो दोबारा सुन लो, यहाँ कह रहा है हिरण्य कि यस्मिन देशे जिस देश में न सम्मान हो सम्मान नहीं है, न वृत्ति आजीविका का साधन नहीं है, न चे बांधव बंधु बांधव नहीं है, न चे विद्यागम है और विद्या प्राप्ति का कोई उपाय भी नहीं है, तम ऐसे उपाय भी नहीं है, कश्चित यानी कहीं से विद्या प्राप्ति का उपाय भी नहीं है, तम देशम उस देश को परिवर्जित त्याग देना चाहिए। आगे अपरम च और भी धनी के श्रोत्रियो राजा नदी वैद्यस्तु पंचमे पंच यत्र न विद्यन्ते तत्र वासम न कार्येत। यानी कि यहाँ त्याग योग्य देश का कथन करते हुए हिरण्यक कह रहा है कि धनी के धनवान, वैदिक श्रोत्रिय वैदिक ब्राह्मण, राजा नदी पंचमम नदी पंचमम तो वैद्य और पांचवा वैद्य, यत्र पंच न विद्यते जहाँ ये पाँच नहीं हो तत्र वासम न कार्य तो वहाँ निवास नहीं करना चाहिए। यानी कि जिस स्थान में विपत्ति में सहायता करने वाले धनवान लोग नहीं हो, पठन पाठन यज्ञ आदि कराने वाले वैदिक ब्राह्मण नहीं हो, प्रजावत्सल राजा नहीं हो, जल द्वारा हमें तथा हमारी कृषि को तृप्त करने वाली नदी नहीं हो, हमारी रुग्णता यानी बीमारी को नष्ट करने वाले वैद्यराज नहीं हो, यानी कि जहाँ ये पांचों परोपकारी नहीं हो उस देश में नहीं रहना चाहिए। तो दोबारा सुन लो, यहाँ क्या कहता है मूषिक राज कि धनिके श्रोत्रियो राजा नदी वैद्यस्तु पंचम है, कि धनिक वैदिक ब्राह्मण राजा नदी और पांचवा वैद्य, पंचतंत्र पंच यत्र न विद्यन्ते, जहाँ ये पांच नहीं हो तत्र वासम न कार्य, तो वहाँ निवास नहीं करना चाहिए। आगे वो क्या कहता है, अपरम च और भी लोक यात्रा भयम लज्जा दाक्षिण्यम त्यागशीलता पंच यत्र न विद्यन्ते न कुर्यात् तत्र संस्थिति। देखिए यहाँ पर परित्याग योग का वर्णन, परित्याग योग्य देश का वर्णन करते हुए मूषिक राज कहता है कि लोक यात्रा, लोक यात्रा भयम लज्जा दाक्षिण्यम त्यागशीलता, भय लज्जा दाक्षिण्यम उदारता और त्यागशीलता, यत्र पंच न विद्यन्ते, जहाँ ये पांच नहीं हो तत्र संस्थितिम न कुर्यात्, वहाँ निवास नहीं करना चाहिए। यानी कि कहता है जीवन निर्वाह के लिए आजीविका, आजीविका का कोई साधन नहीं हो, और जहाँ पे राज, राज्य शासन एवं राजा, राजा से दुष्टों का भय हो, भय न हो, यानी कि राज्य शासन एवं राजा से दुष्टों का, दुष्टों को भय न हो, नीच कर्म को करने से प्रजा में किसी प्रकार की लज्जा न हो, जहाँ प्रजा में सरलता एवं उदारता की भावना न हो, साथ ही जिस देश में प्रजा प्रजा एवं अपने राजा हेतु सर्वस्व न्यौछावर कर देने की त्याग भावना न हो, ऐसे निकृष्ट देश में कभी भी नहीं रहना चाहिए। तो दोबारा सुन लो क्या कहता है हिरण्य, कह रहा है कि लोक यात्रा, लोक यात्रा भयम लज्जा दाक्षिण्यम त्यागशीलता, लोक यात्रा भय लज्जा उदारता और त्यागशीलता, यत्र पंच न विद्यन्ते, जहाँ ये पांच नहीं हो तत्र संस्थितिम न कुर्यात्, वहाँ निवास नहीं करना चाहिए। तो बच्चों आज के लिए इतना ही, बाकी नेक्स्ट कल अगले वीडियो में हम देखेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।